मैंने आपका जान 1453 की उस घटना की ओर किया था जिसमें मैंने बताया था कि तुर्कों के द्वारा कुष्टुन तुनिया पर अधिकार कर लेना एक बहुत महत्पूर्ण घटना है महत्पूर्ण इसलिए क्योंकि इस से इस थल मार्ग जो आवागमन का जो इस थल मार्ग था वो बंद हो गया और इस थल मार्ग के बंद होने की विवश्टा ने यूरोपियनों को नए मार्ग खोजने के लिए विवश्च किया, नए मार्ग खोजने के लिए प्रेरित किया और समुद्री मार्गों का इसे प्रकार नए मार्गों की खोज होती हो क्योंकि योरोप और एशिया के बीच में जो व्यापार होता था ये स्थल मार्ग से वो बंद हो चला तुर्की द्वारा कुछ चुंतिनिया पर कबजा करने के बाद तो इस व्यापार को जारी रखना एक बहुत महत्पूर्ण चीज थी क्योंकि ये व्यापार से इन लोगों को बहुत फाइदा हो रहा था अब श्थल मार्ग बंद हुआ तो जल्म मार्ग की और बढ़े और समुद्री मार्ग या जल्म मार्ग की खोज में एक बहुत अहम आविशकार ने अच्छी भूम का निभाई और वह था दिशा सूचक जन्त जिसे हम कुत्ब निमा भी कहते ह हैं इसके आविशकार थे क्या हुआ कि जो बहदुर नाविक थे वे लोग अब उत्तुलनात्मक जिस्ट्री से इस यात्रा को सरल पाने लगे और ऐसी साहसिक यात्राओं पर निकलना उनके लिए अब सरल हो गया नए मार्गों की खोज करना सरल हो गया कुलंबस जिसका मैंने जिक्र किया है मैं कि जो 1492 में जिसने तथा कतित उस जमीन की खोज की जैसे वो गलती से भारत समझ बैठा था और वास्तों में वही भूमी थी जो बाद में अमेरिका का हिस्टा मालूम होई समझरी मार्गों से कई देशों के रास्ते खोजे गया और इन भावगोलिक खोजों से योरोप का जो व्यापार एक तरीके से थम गया था कांस्टेंटिनोपल की घटना के बाद वो फिर से शुरू हुआ धन की बहुलता द्योगों को बढ़ावा दिया इंडस्टियल रिवलुशन अलग आया इस्पेन को दक्षन अमेरिका का वो देश मिला जो धन से पड़ा था सम्रिद्ध के रास्ते में आगे बढ़ गया इस्पेन और व्यापार के साथ साथ अब एक और देश जुड़ चला लोगों की यूरोपियनों द्वारा दूसरे देशों में जाने का एक और देश और वह था धर्म प्रचार तो इस प्रकार दो कारणों से हम देखते हैं लोगों का जाना आना प्रारंब हुआ और इसी आने जाने की प्रक्रिया में लोग यूरोपी लोग और बाद में एश लोग नए खेत्रों में जाकर बसने लगे, वहां के इस्थाई निवासी बनने लगे, वहां के मूल निवासियों के उपर अपने को समझने लगे, और एक समय आया जब उन्होंने उस खेत्र को उपनिवेश बना लिया. और यहां से शुरू होती है उपनिवेशों की स्थापना और उपनिवेशों की महत्ता जैसे जैसे ये ये येरोपियन समझते गए, बहतर समझते गए, वैसे वैसे ज़्यादा से ज़्यादा उपनिवेश बने नहीं लगे, इस परकार नए नए उपनिवेश शुरू हो गया उपनिवेश से हमारा तातपर क्या है यादि देखा जाए तो उपनिवेश किसी सम्रिद्ध शाली या शक्ति शाली राष्ट द्वारा अपने हितों चाहे वो व्यापारिक हो या आर्थिक हो शक्ति शाली राष्ट द्वारा अपने हित के लिए कौन से हित के लिए आर्थिक हित अपनी आर्थिक भलाई या अपनी व्यापारिक भलाई उसे पाने के लिए वह शक्ति शाली राष्ट निर्बल राष्ट की प्राकृतिक संसाधनों का शोशन करता है शक्ति के बल पर उनका उपभोग करता हो तो यह उपनिवेशवाद कहलाएगा वह निर्भल देश उस शक्तिशाली देश का उपनिवेश हो जाता है तो अब आप समझ यह होंगे कि उपनिवेशवाद से ताटपर क्या है उपनिवेशवाद अर्थात ऐसा विचार ऐसी सोच जिसमें एक शक्तिशाली देश एक समरिद्ध देश एक निर्भल देश पर इसलिए अधिकार जमाता है ताकि वह वहां के संसाधनों का दोहन करते के प्राकृतिक संसाधनों का उप्योग करते और उसका उपयोग करने के लिए उसे जो शक्ति लगानी पड़ती है, शक्तिक सेर्थ, सेना, जबरदस्ती, ताकत, सत्ता का उपयोग, तो वह उसे अपना उपनिवेश बनाता है, और दूसरे शब्दों में निर्बल देश, इस शक्तिशाली देश का उपनिवेश कहलाएग तो और वहां की जो जनता है, वो क्या हो जाती है, शोशित हो जाती है, वहां की जनता निर्बल हो जाती है, वहां की जनता असहाय हो जाती है, क्योंकि उसे कोई अधिकार नहीं मिलते हैं, उसे किसी भी तरह का राजिनेतिक अधिकार नहीं मिलता, संक्षिप्त में शक्त शाली देश द्वारा कमजोर देश का शोशन पहली बात दूसरा अपने आर्थिक और व्यापारिक हिद के लिए शोशन तीसरी बात जो वहां के निवासी हैं उनको अधिकार किसी तरह के नहीं दिये जाते राजनातिक अधिकार किसी तरह के नहीं रहते और चौथी और अंतिम बात की शक्ति का उप्योग किया जाता है तभी शोशन होता है तो ये चार बिंदू उपनिवेश वात से जुले हुएं और गंस्की जो एक प्रसिद विचारक रहे हैं उनके निसार वे सभी ख्षेत्र उपनिवेश के टहण आते हैं जो विदेशी सत्ता द्वाराशासित हों सिधी परिभाश़ा उपने वेश क्या है वे सारी जगें जो किसी विदेशी सत्ता के द्वारा शासित हों और जिसके निवासियों को राजनेतिक अधिकार ना हो राजनेतिक अधिकार से क्या तादपर है आप समझते होंगे मतदान का अधिकार स्वतंता का अधिकार समानता का अधिकार यह राजनती का अधिकार भी है वहां की शासन प्रडाली का हिस्सा बनना यदि वहां के लोगों को यह अधिकार नहीं है इसका मतलब वे लोग शोशित किये जा रहे हैं इसका मतलब वे लोग उपनिवेश का हिस्सा है तो ये थी और्गेंसकी की बड़ी संक्षित में बड़ी अच्छी परिभाशा हम किसी शक्तिशाली राष्ट द्वारा निर्बल राष्ट के शोशन को उपनिवेश वाद कहते हैं ये सारी विचार धारा हैं चाहे वो पूंजी वाद हो साम्य वाद हो समाज वाद उसके साथ ही ओपनिवेश वाद ये सारी विचार धारा हैं आधनिक विश्व की पहचान हैं आधनिक विश्व और आधनिकी करण की ओर का जो हमारा ध्याय है या हमारा जो भाग है इतिहास में उसमें ये सब बातें इसी लिए आ रही हैं। इस अध्यान में हमने आस्ट्रेलिया और यहां के लोगों का मूल अध्यान करेंगे जैसा मैंने बताया और ये अपरवासी कैसे वहां बस्तियां बनाने लगे इसका अध्यान हम करेंगे। या बस्ती उपनिवेश तो ये उपनिवेश वाज का दूसरा पक्ष सामराज्यवाद कहलाता है जो लोग सामराज्यवाद में विश्वास करते हैं सामराज्य बनाते हैं तो सामराज्यवाद में उनका विश्वास है और सामराज्य बनाने का रतिये हैं दूसरे देशों पर क कापज्या करना यानि दूसरे देशों को अपना उपनिवे बनाना दूसरे देशों को अपनी कालोनी बनाना तो इस परकार एक और जहां आपने उपनिवेश वाद समझा उसकी परिभाशा जानी वहीं सामराज जवाद क्या है सामराज जवाद शक्ति और हिंसा के द्वारा किसी देश पर विदेशी शासन ठोपने की प्रक्रिया तो सामराज जवाद और इसके साथ ही उपने वेश्वाद एक ही सिक्के के समझ लिजे दो पहलू है एक देश के द्वारा अपनी राज की सीमाओं के बाहर शक्ति का विस्तार करना ही सामराज जवाद है एक देश के द्वारा अपने राज की सीमा के बाहर अपनी शक्ति का विस्तार करना सामराज जवाद है यह मारगेंत्रों ने कहा है समराजवाद के दिप परिभाशा की बात करें तो भारतिय परिप्रेक्ष में डॉक्टर संपूर्णानन्न ने कहा है कि समराजवाद वह अवस्था है जिसमें पूंजी वादी राज शक्ति के बल पर आर्थिक जीवन पर नियंतरन करता है क्योंकि समराजवाद और आर्थिक व्यवस्था इन में बड़ा गहन संबंद है कोई देश समराजवादी व्यवस्था या समराजवादी विचार धारा पे इसलिए विश्वास नहीं करता कि उस वहां उस खेत्र के लोगों की भलाई करे बरकि समराज जवादी विचार धारा में इसलिए विश्वास करता है कि उस नए विजई क्षेत्र का आर्थिक शोषन कर सके तो समराज जवाद के पीछे आर्थिक शोषन के भावना नहित है उपनिवेश वाद के पीछे ये भावना नहित है कि उपनिवेश का अर्थ आर्थिक शोशन के लिए कोई साक्षित्र कबजे में लिया गया शक्ति के बल पर जवर्दत थी लेनिन तो एक कदम और आगे हैं आपने सुना होगा लेनिन जो आधनिक रूस के संस्थापक माने जाते हैं जो नहोंने रूस की करांग थी जो 1917 में हुई थी उसका नेत्रित तो किया था लेनिन ने तो कहा है कि पूझी वाद की जो सर्वोच दशा है वही संब्राजवाद है यह बड़ी विस्तरित परिवाज है एकिन हम इतना बस समझ लें कि संब्राजवाद और उपनिवेश वाद एक ही सिक्के के दो अलग-अलग पहलों जो उपनिवेश वाद में याने कॉलोनियालिज़म और संब्राज वाद याने इमपीरलिज़म और संब्राज वाद पर विचार करने वाला व्यक्ति इमपीरियलिस्त जो संब्राज पर विश्वास करें शुमों ने जो स्वयम एक प्रसिद विचारक रहे हैं और उन्होंने उपने वेश्वाद पर काफी गहन काम किया है उनका कहना है कि सामराज जवाद बिना शक्ति और हिंसा के कते इपराप्त नहीं हो सकता यानि सामराज जवाद में शोशन तो नहित है ही सामराज जवाद में हिंसा भी होए और शक्ति भी नहित है और अंतिम बात सामराज जवाद में विदेशी शासन नहित है विदेशी शासन यानि दूसरे देश पर कपजा करने की बात नहित है इस प्रकार सामराज जवाद की हम एक ही परिवाशा नहीं दे सकते क्योंकि उसमें आर्थिक बिंदू भी है, उसमें संसादनों के शोषन का बिंदू भी है, उसके बाद शक्ति बल और हिंसा कई बाते आती हैं. फिर भी हम एक सरल परवाशाय दिलें तो समराज्यवाज ऐसी सोच है ऐसी मनोवृत्य है ऐसी धारणा है ऐसी अवस्ता है जिसके तहट एक शक्तिशाली राष्ट किसी पिछडे और अविकसित राष्ट पर अपनी शक्ति और प्रभाव का उप्योग कर आर्थिक और राजनेतिक प्रभुत्व इस्थापित करता है ये एक सोच है एक अवस्ता है एक मनोवृत्य है जिसमें एक शक्तिशाली राष्ट किसी अन्य पिछडे या निर्बल राष्ट पर शक्ति और हिंसा के द्वारा अपने प्रभाव के द्वारा आर्थिक और राज जिनेतिक प्रभुत्व स्थापित करता है और ऐसा करते हुए वह वहां की जनता का आर्थिक, मानसिक और शारीरिक शोशन करता है आर्थिक, मानसिक और शारीरिक शोशन ये हो गई सामराज जवाद की परिवाश्चा तो अब सामराज जवाद के मायने क्या हुए हमारे लिए कि आर्थिक शोषण इसका उज्जेश होता है और इसी आर्थिक शोषण के परिप्रेक्ष में हम विस्थापन का अध्यान कर रहे हैं उनिश्वी सती में जो अध्योगी करांती हुई थी उस करांती के परणाम सुरूप क्या क्या परिवर्तन आयत यह हमने पढ़ा है और नए भगोलिक मारगों की खोज उसके साथ उत्पादन के सादनों में नए तरीकें का आना उत्पादन का बढ़ना इसने हमें नए नए ख शेत्रों की खोज के लिए बहुत प्रेरित किया योरप के जो शेक्तिशाली देश थे वे अपने अपने उत्पादनों की खपत के लिए नए नए संभावना तलाश ने लगे जाहे उसमें ब्रिटन हो फ्रांस हो या पुर्चगाल हो स्पेन हो इटाली हो ये देश जो मज बूत थे आर्थिक रूप से संपन्न थे और राजनेतिक जिसने से भी बड़े ताकतवर थे ये लोग नए मार्केट खोजना चाहते थे क्योंकि और द्योगी करांती ने उत्पादन कई गुना बढ़ा दिया अब उस उत्पादन को खपाना था ना उसको खपाएं कहां नए नए मार्केट में नए मार्केट कैसे मिलेंगे जब हम नए रास्ते खोजेंगे और उसी रास्तों की खोज का परणाम हुआ कि ये बहुत सारे नए ने रूट सामने आए इनका मूल उद्देश इन रास्तों का और द्योगिक प्रस्टिस परधा के कारण एक तरीके से कबजा करना नए ने ख्षेत्रों में अब यूरोपी रास्तों में एशिया के साथ-साथ अफ्रीका के ख्षेत्रों पर भी प्रभुत्य स्थापित करने का एक तरीके से दौर चल पड़ा प्रारम में ये लोग एशिया तक्सीमित थे एशिया के देशों पर इनकी नजर थी इसमें भारत भी एक हिस्चा था भारत में फ्रेंच कंपनी आई डच कंपनी आई पोर्चुगीज कंपनी आई और इसके साथ ही बिटिश कंपनी आई अंता ब्रिटिश सामराज़ की हम स्थापना हुई पर इसकारत यह नहीं कि डाज पोर्चुगीज इन लोगों ने यह सामराज़वाजी नहीं थे इन्होंने किसी अन्नी खेत्रों में अपना विस्तार किया किसी अन्नी एशियाई देशों पर अपना कबजा जमाया और अब एशिया के बाद यह लोग अफरीका की ओर बढ़ चले और यह सब क्यों हो रहा था नए नए मार्केट को खोजने की नए नए मार्केट को खोजने के बाद इस पर कबजा करने की जो प्रतिस परधा इन देशों के बीच में हुई वही उपनिवेश का वाद का रूप होती थी अब जरूरी यह हो गया कि माल खपाने के लिए माल मातर पहुंचाया ही ना जाए यह सुनिश्चित किया जाए कि दूसरे देशों का माल वहां ना बिके ताकि हमारी मौनापली बनी रहे और हमारा ही माल वहां खरीदा जाए यही उपनिवेश वाद की बदलती हुई धारना को जन देता है यही सामराज जवाद की भावना को जन देता है और एक तरीके से यही हम कह सकते हैं उपनिवेश वाद की नीफ का धार बनता है तो कुल मिला के निशकर्ष यह कि यदि हम सामराज जवाद की विश्ष्ष्ष्षाओं की बात करें तो सामराज जवाद की प्रमुक विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् अपने उपनिवेशों के जो मूल निवासी हैं उनके प्रती एक भेदभाव अपनाते हैं ये सामराजवाजी नीती का एक अहम हिस्सा होता है कि जो मूल निवासी हैं उनके प्रती भेदभाव अपनाना ये बिंदु बहुत अहम है क्योंकि यही भेदभाव की भावना विव थापित होने के लिए जो हमारे इस अध्याय का केंद्र है अध्यन केंद्र है और भेद भाव कैसे करती है उन्हें उनके राजनेतिक अधिकारों से वंचित रखती है तीसरी विशेष्टा सामराजवाद के कि वो जितने आर्थिक संसाधन उसका शोशन करते हैं तामराजवाद की विशेष्टा है कि उसके अध्यक होता है आर्थिक संसाधनों का शोशन और अपने देश की अर्थ विष्था के अनुसार शोशन करवाना अपने देश की अर्थ विष्था की आवश्यकत अनुसार जैसे वह धारन के लिए हम देखें तो इंग्लेंड में और द्योगी करांती के दौरान बहुत सारे कपड़ा उद्योग इस्थापित हुए लेकिन फैक्टरी तो हुनी लेकिन कपास नहीं था तो भारत जो उनका एक उपनिवेश था उसको उन्होंने विवश्च किया कि वह कपास भेजे ज्यादा से ज्यादा कपास का उत्पादन करे ज्यादा से ज्यादा जहांके किसानों को पर भाज में शक्ति बलका उप्योग कीया गया और फिर यहां ते कपास निर्यात करने लगे इंग्लेंड को तो इस प्रकार इसका जो मकसद होता है कि अपनी अर्थ्वरस्था के अनिसार शोषण करवाना चौथी विशेष्टा होती है कि अतरिक्त पूंजी का निवेश कर अधिक से अधिक लाब प्राप्त करने की इच्छा कुछ अतरिक्त पूंजी का निवेश कर अधिक से अधिक लाब प्राप्त करके वहां का व्यापार अपने हाथ में लेना जैसे भारत का सारा व्यापार अंग्रेजों ने अपने हाथ में ले लिया था और अंतिम विशेष्टा है कि सामराज्यवादी देशों में ये भावना रहती है कि जो मूल निवासी हैं या जो उपनिवेश में रहने वाले लोग हैं वे लोग आज सब भी हैं भारत के परिप्रेक्ष में भी आपको याद होगा यदि आपने भारत के सतंता संग्राम की कहानी पढ़ी होगी अच्छे से तो उसमें एक बिंदु बारम बार आता है कि कैसे अंग्रेज लोग भारत के लोगों को असब भी कहते थे और इसी की प्रतिक्रिया स्वरूप राष्ट्री आंदोलन में ये असब भी बात कहना एक कारण बनी राष्ट्री आंदोलन का तो पांचवी विशेष्टा समराज जवाद की कि ये लोग जनता को असब भी मानते हैं और ऐसा कहते हुए उनके साथ भेद भाव करते हैं ये तो हो गई समराज जवाद की परिभाशा और समराज जवाद के माइने समराज जवाद की विशेष्टा इसमें जो मैंने एक बिंदु बताया दूसरा बिंदु कि ये मूल निवासियों के प्रति बड़ी हीन भावना से देखते हैं ये हमारे लिए बहुत महत्पूर है बिंदु तो अगले बिंदु पर हम आते हैं और वह है यूरोपी सामराज जवाद यूरोपी सामराज जवाद यनि जो पलायन है इस पलायन के पीछे हम कुछ सामराज जवादी विचारधारा की भूमिका देखते हैं और वह भी मूल रूप से यूरोप के लोंगों की ये बात तो इस शीरशक से स्पष्ट है सत्रवी सदी के आसपास मैंने जाता शुरू में बताया स्पेन और पर्तगाल ने सबसे पहले एक तरीके से आपनिवेशिक नीटिफ प्रारम में की थी तब तक इंगलेंड, फ्रांस और ये जो देश थे ये ज़्यादा विकसित नहीं हुए थे अमेरिका, एशिया, अफ्रीका में ये अपने उपनिवेश बनाना शुरू करते हूं शुरू में, बड़े धीरे धीरे आयरलेंड भी जो है, वो आयरलेंड भी इंगलेंड का एक उपनिवेश ही है देखिए नक्षे में आयरलेंड भी इंगलेंड का हिस्सा है वैसे सचाई तो यह है कि वह इंग्लेंड का उपनिवेश ही है क्योंकि वहां के भूस्वामी जो वहां बसे हुए थे वो अंग्रेश्थ है और इसलिए वो भारत की तरह वह भी उपनिवेश है यह सत्रवी शताब्दी के आसपास अब अठारवी शताब्दी आते आते क्या ह होता है कि लाब की जो संभावना है प्राफिट की जो पासिबिलिटी है व्यापार से होने वाले लाब की संभावना बढ़ने लगती है इस बढ़ती संभावना से इन देशों के बीच में प्रतिस परधा बढ़ती है और उपनिवेशों पर ज्यादा से ज्यादा उपनिव बसाने की प्रेड़ना इनको मिलती है और अठारमी शताबदी में हम देखते हैं कि यूरोप के देश अफरीका और एशिया में व्यापारिक कमपनियों के माध्यम से राजनातिक सत्ता अपनाते हैं इस्थानी शास्कों को पराजित करते हैं और अपने सामराजिका विस्तार क के साथ हुआ अठारमी शताबदीया ने सत्रा सो से शुरू होता है भारत में सत्रा सो संतावन में प्लाची के युद्ध के साथ ही जो व्यापारिक कमपनी थी एक तरीके से उसने राजनातिक सत्ता पाली जब उसने प्लाची का युद्ध जीता उसके बाद बक्सर का यु बदल दिया और अब एक वो शासन करने वाली कंपनी बनने और यही हाल अन्य देशों का अन्य देशों में हुआ और यह सब अठारवी स्रदीब के आसपा यह लोग क्या करते थे कि जब जिस देश को अपना उपनिवेश बनाते थे वहां की व्यवस्था राजनेतिक व्यवस को वैसी रखते थे और केवल भू स्वामियों से कर ले लेते थे और यही कर उनकी आय का मुख्य जरिया होता था इसलिए तो रेलवेश का निर्मान हुआ ताकि वो देश के अंदरूनी हिस्थों तक जा सके उनका माल ताकि देश के अंदरूनी हिस्थों में जाके वे टेक collect कर सके, बड़े बड़े चाय बगान बनाए गया, चाय बगावनों तक railway mark पहुँचाए गया, तो ये railway mark के पीछे कोई सामाजिक भलाई नी थी, सामाजिक भलाई उद्देश नी था, इन railway mark के पीछे उनका उद्देश था, देश के अंदरूनी इलाकों तक पहुँच, ताक वासना में इस नक्षे को विश्क नक्षे के देखा जाए उत्तरी अमेरिका, आस्टेलिया, कॉंस्टेंटिनोपल, बेरिंग स्ट्रीट, इन जगों का जिक्र तो आया है एक दक्षन अफ्रीका को देखिया दक्षन अफ्रीका को छोड़कर पूरे अफ्रीका में योरोपी लोगं का व्यापार था दक्षन अफ्रीका को छोड़कर पूरे अफ्रीका में योरोपी लोगों का व्यापार था इस खेतर का बटवारत हो गया ये नक्षा आपको स्पष्ट करेगा विश्व का यह नक्षा के कौन सा देश किसका उपनिवेश था देखिए अफ्रीका अफ्रीका में पॉर्चुगीज, स्पैनिश, फ्रेंच, ब्रिटिश, अमेरिकंस और ऐसी एशिया का हल इन लोगों ने ये ये यूरोपियन देशों ने अपने अपने उपनिवेश बनाने में कोई कुता ही नहीं भरती और उपनिवेश बनाने का मकसद था शोशन करना रेलवे आई तो नीश्विश दाबदी का ते आते आते वो लोग अफरीका के अंदरुनी अलाकों में जाकर उनने कबजा किया और एक तरीक दे बटवारा भी कर लिया एक शब्द होता है सेटलर सेटलर जो शब्द है अंग्रेजी का वो उनलों के लिए किया जाता था जो दूसरे देशों से आकर बसें तो कौन लोग दूसरे देशों से आते थे यूरॉपियन्स लोग और बाद में कुछ एशियन लोग भी आये उन्हें क्या कहा जाने लगा सेटलर याने कॉलोनी में ये लोग सेटलर के रूप में आये सेटलर दक्षन अफरीका में डच लोग के लिए आयरलेंड न्यूजिलेंड और अस्टेलिया में ब्रिटिश के लिए और अमेरिका में येरॉपियन लोग के लिए कहा जाने लगा न्यूजिलेंड, अस्टेलिया, आइरलेंड यहां पर बिटिश लोग अच्छी तादाद में आए यह लोग यहां सेटलर कहला है और अमेरिका में यॉरप के लोग इनको सेटलर कहा जाने लगा उपनिवेशों की, चूँकि अधिकतर उपनिवेश यॉरप के थे, यॉरपी देशों के थे तो अधिकतर उपनिवेशों में अंग्रेजी भाषा बोली जाती थी जबकि कनडा में फ्रांसी सी और अंग्रेजी भी थी, दोनों थी तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि कैसे इन छोटे छोटे यूरोपियन देशों ने अपनी समराज्यवादी नीत को अमली जामा दिया आपने सुना होगा नई दुनिया दे न्यू वर्ल नई दुनिया से ताटपर क्या है अमेरीका की खौच के बाद नई दुनिया की बात होती है अमेरीका की खौच जो 1492 में होई और इस नई दुनिया के संबंद में आपको इस सध्धयाय में कुछ शब्द दिये हुए हूं और वे शब्द जो यूरोपियनों ने इन शब्दों को उप्योग किया नई दुनिया के तंबंद में तो उसको हमारे लिए जानना बहुत जरूरी है पहला जो शब्द है वो अमेरिका या अमरीका पहली बार ये अमरीका शब्द जो है वो अमेरिगो ने जो 15 शताबदी में था उसने यात्रा वृत्तांत लिखते समय शब्द का उपयोग किया है अमेरिगो वेस्पकी इसने इस शब्द का उपयोग अमरी का शब्द का उपयोग पहली बार करिया है अपने यातरा वृत्तांत में वहां से शब्द आया अमरीका ठीक कनाडा दूसरा जो उत्री अमेरिका का एक देश है और सेंक्सराज अमेरिका के ऊपर है ये शब्द कहां से निकला कनाटा से इस इस नाम के पीछे एक खोजी कार्टियर को मिली जाली जानकारी के हिसाब से इसकी वहां की लोकल भाषा में कनाटा का मतलब है गाउं क्या मतलब है गाउं तो उसने गाउं देखा होगा अपने यातरा वित्तांत में और उसको उसने कनाटा नाम दिया जो बाद में कनाडा बन गया और उसकार एक कनाडा एक स्वाम में एक देश हो गया आस्ट्रेलिया आस्ट्रेलिया जो है दक्षिन महासागर में इस से एक बहुत बड़ा महादीप लातनी भाषा में दक्षिन को आस्ट्रल कहते हूं लैटिन लैग्वेज में दक्षिन को आस्ट्रल कहते हैं और त्योंकि उसमें लैटिन भाषा प्री डामिनेंट थी लैटिन भाषा का ज्यादा प्रभाव था लैटिन भाषा से लिए गया शब्द के आधार पे इस जगह का नाम कर दिया गया आस्ट्रेलिया आस्ट्रेलिया न्यूजिलन्ड, हॉलन्ड के तास्वास द्वारा दिया गया ये नाम है तास्वास नाम के व्यक्ति ने जो हॉलन्ड के तरस ने नाम दिया और दच भाशा में जी मतलब समुद्र मैंने बताया हॉलन्ड के निवासियों को क्या कहा जाता है डच तो डच भाषा में जी मतलब समुद्र तो चुंकि 1642 में तासमास ने इस टापूओं को देखा न्यूजिलेंड टापूओं का देश है आयलेंड का देश है तो इसने उस समुद्र नाम चो इसको नाम दे दिया न्यूजी लेंड नया समुद्री जमीन तो ये देखिए ये इन चार देशों की चार जगों की विद्पर्ति के बारे में बलकि चार देशों की विद्पर्ति के बारे में नामों की विद्पर्ति के बारे में अमेरिका और अस्टेलिया में सौ से ऐसे जाज़ा स्थान है जो न्यू से शुरू होते हैं या जिनके नाम में न्यू शब्द जरूर आता है अमेरिका और अस्ट्रेलिया इसके पीछे यह है कि यह नई दुनिया से इनका ताथपर है नई दुनिया से इनका तालुकात है दे न्यू वर्ल से यह एसोशियेटड है